Yaksha Ruthless Operation Netflix की ओरिजिनल कोरियन मूवी है और ये इंग्लिश एंड जापानीज डब्ड में अवेलेबल है। अभी इसे नेटफ्लिक्स ने Hindi में डब नहीं किया है, शायद आगे कर दे, पता नहीं। तो ये दो घंटे पांच मिनट के आसपास की फिल्म है। कहानी मॉडर्न कोरिया में सेट है, जिसमें हमारा एक प्रोसिक्यूटर हीरो है जिसका नाम है कैंग इन। वो एक बहुत बड़े व्यक्ति को जेल में पहुंचाना चाहता है, पर जैसे कि वो बहुत बड़ा व्यक्ति है, वो एक नंबर का करप्ट है और इसके कारण वो उसे पकड़ नहीं पाता क्योंकि वो पावर का इस्तेमाल करके बच जाता है। तो हमारे हीरो का इस कारण डिमोशन हो जाता है और उसे एन आई एस के ऐसे डिपार्टमेंट में फेंक दिया जाता है जहाँ पे कोई काम नहीं है, पूरा दिन वेले बैठना है, अपनी हॉबीज पूरी करो, सैंडविच खाते रहो, जो मर्जी करो, सरकार का कोई मतलब नहीं है, वो तुम्हें पैसे दे देगी फ्री में वेले बैठने के। तो यहीं पे उसे एक काम का ऑफर मिलता है कि उसे ना एक चाइना के बॉर्डर में लगता है इलाका शेनयांग, वहां जाना है और वो नॉर्थ कोरिया के बॉर्डर से लगता है। वहां पे बहुत सारे स्पाइस हैं, जापान के, कोरिया के, चाइना के, अमेरिका के। वो मतलब हॉटस्पॉट है स्पाइस का, क्योंकि वहां से आप नॉर्थ कोरिया पे अच्छे से नजर रख सकते हो और वहां पे इसी कारण स्पाइस में पावर स्ट्रगल चलती रहती है। तो सरकार को ना अपने जो कोरियन स्पाइस है वहां से उनकी रिपोर्ट ढंग की नहीं मिल रही, उन्हें शक है कि स्पाइस ना कुछ छुपा रहे हैं। तो वो हमारे हीरो को ऐसा इंस्पेक्टर भेज रहे हैं कि पता कर वहां चल क्या रहा है। तो हमारा हीरो चाइना चला जाता है, उसके बाद उसके साथ वो एक स्पाई वॉर का हिस्सा बन जाता है। वहां जाके उसे पता चलता है कि जो जापानीज, कोरियन और चाइनीज स्पाई है वो एक मून नाम के व्यक्ति को ढूंढ रहे हैं और उसके लिए वो एक दूसरे का खून भी कर रहे हैं, एक दूसरे को फंसाने की कोशिश भी कर रहे हैं। और वो क्या है मून के पास, ये जानने के लिए तो आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। और वहीं पे हमारे एक कैरेक्टर से इंट्रोडक्शन होती है जिसका नाम है यक्षा, जिसके नाम पे मूवी है, ठीक है। वो एक, आपने अगर इंडियन आर्ट एंड कल्चर पढ़ा है या फिर बुद्धिज्म को जानते हो तो उसमें एक प्राणी है जो मतलब बुराइयों को हटाता है बुद्धा के पास से। इसे आपने विंसेंजो में भी सुना होगा इसके बारे में, क्योंकि उसके लास्ट एपिसोड में भी विंसेंजो अपने आप को यक्षा बुला रहा होता है। तो ये वही यक्षा है, इसके हमारे हीरो के साथ बनती नहीं है क्योंकि ये दोनों अपोजिट पर्सनैलिटी के हैं। हमारा हीरो एक प्रोसिक्यूटर है, वो लॉ में विश्वास रखता है, वो चाहता है कि लॉ का पालन हो तभी जस्टिस मिलता है, मतलब बिना लॉ के जस्टिस नहीं है। अगर आप दूसरे तरीके से जस्टिस ले रहे हो तो वो जस्टिस नहीं है। दूसरी तरफ हमारा यक्षा है, उसे लगता है सब कुछ करो, अगर किसी भी चीज से जस्टिस मिलता है तो सब जायज है। मतलब वो उसी में मानता है कौटिल्य के साम दाम में कि कुछ भी करो, जैसे मर्जी करो। तो वो धड़ाधड़ गोलियां चला रहा है, लोगों को किडनैप कर रहा है। ये हमारे हीरो को पसंद नहीं आ रहा, इस कारण दोनों में क्लैशेस होती रहती हैं। और और भी दो तीन लोग हैं, उन्होंने भी ठीक ठाक काम किया है, उनकी खास कोई स्टोरी नहीं है। तो इसमें स्पाई वॉर है, डबल डबल गेम खेल रहे हैं स्पाई एक दूसरे के साथ, और स्पाई से एक दूसरे देश के दूसरे देश में घुसे हुए हैं और छेड़खानी कर रहे हैं देश के प्लान्स में। तो यही सब चल रहा है। पर ये जो बीच में बहस होने लग जाती है ना हमारे कैरेक्टर्स के बीच में, ये फिल्म को लंबा खींचने लग जाती है। ये मुझे दो घंटे में बहुत बोर करती है। बीच में शुरुआत में तो थोड़ा समझ में आता है, हीरो का इंट्रोडक्शन हो रहा है, उसके बाद बीच में बीच बीच में एक्शन आता है, फिर एंड में एक्शन आता है, और फिर उसके उसके अराउंड जो भी है वो बस बहसें हो रही हैं इनके आपस में।
एक दूसरे को बंदी बना रहे हैं, बेहोश कर रहे हैं, नजर रख रहे हैं, मतलब स्पाई का काम करने का तरीका दिखाने की कोशिश की है। पर ये बहुत लंबी है, ये दो घंटे की फिल्म नहीं होनी चाहिए थी, इसे थोड़ा छोटा होना चाहिए था। फिल्म की एंडिंग अच्छी है, आप परिवार के साथ देख सकते हैं। इसमें कोई खासा न्यूड सीन और वायलेंस कुछ खास है नहीं, ठीक ठाक वायलेंस है और इसका सीक्वल बनने के कोई चांस है नहीं, बन भी सकता है, Update मिलेगी तो मैं बता दूंगा, अभी तो कोई Update है नहीं। ओवरऑल एक अच्छी फिल्म है जिसे बहुत ज्यादा लंबा खींचा गया है। इसमें आपको स्पाइस के बारे में जानने को मिलेगा, वो काम कैसे करते हैं और कितना देश गिर सकते हैं दूसरे देश को नीचे गिराने के लिए, ये सब। तो ओवरऑल मैं इस फिल्म को दूंगा सेवन पॉइंट एट की रेटिंग आउट ऑफ टेन। फिर मिलेंगे किसी और Review में, अलविदा। जाने से पहले अगर आपने देखी है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बता के जाइएगा और आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो वो भी जरूर बताइएगा।